Two step is planning, आपको करना पड़ेगा proper planning Hello dear students, आज हम लोग बात करेंगे कैसे target set करते हैं और उसको achieve कैसे करते हैं For example, आपको चाहिए match में 100 out of 100 तो आपका target हो गया set कि आपको चाहिए 100 out of 100 तो सबसे first step है आपको करना है goal setting जो हम लोग कर चुके हैं कि हमें चाहिए 100 100 से बिलकुल भी कम माक्स हमको स्विकार नहीं है किसी भी हालत में जब goal setting हो गया, number two step is planning आपको करना पड़ेगा proper planning कि जब आपने 100 score करना है तो कैसे आएंगे, कौन से chapter को कितना पढ़ना है, किसको कितना छोड़ना है पड़ना है, paper setting कैसे होती है, वो सब हम लोगों ने समझना है number three, एक बार planning हो गए आच्छे से, फिर हमने करना है action routine बनाना है, उसको पढ़ना है कितना पढ़ना है, कितना revise करना है, कौन से question को 10 तबार revise करना है, कौन से question को सिर्फ एक बार से काम चलेगा यह सब हमने उसको action mode में लाना है number four step, आपको चाहिए guidance, mentorship आपको एक ऐसा teacher, एक ऐसा guide चाहिए जो आपकी जितने भी weaknesses हैं, उन सब को सुधारे आपको answer लिखना सिखाए, कैसे paper setting होती है, यह बताए आपने proper अपने mentor को follow करना है जो आपको आपका target achieve करने में करेगा help हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, हमारा mentorship program जिसमें हम लोग first 100 students के साथ workout करेंगे उनके 100 out of 100 लाएंगे अगर आप हमारे उस program को join करना चाहते हो तो उसका link आपको comment में मिल जाएगा, description box में मिल जाएगा link पर click किजिए, form fill किजिए और फिर शुरू करते हैं हम लोग हमारा target 100 batch God bless you all